अस्सलामुअलैकुम। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया से चिकन चीज़ी कटलेट्स। बहुत ही झटपट घर पर आसानी से बन जाते हैं और बहुत ही डिलीशियस लगते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिश बनाते हैं आज की। चलिए, वैसे ये देखिए कितनी बढ़िया और चीज़ी लग रही है माशाल्लाह। तो चलिए बनाते हैं। ये है 250 ग्राम चिकन बोनलेस, चर्बी निकाल लीजिए, दो तीन पानी से धो के नितार कर एक बाउल में डाल दीजिए। इसमें डाल दीजिए आधा नींबू का रस, आप चाहें तो विनेगर भी डाल सकते हैं। दो छोटे चाय के चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दीजिए। एक छोटा चाय का चम्मच लाइट सोया सॉस डाल दीजिए। नमक स्वाद अनुसार, मैं यहाँ आधा छोटे चाय का चम्मच डाल रही हूँ। दो छोटे चाय का चम्मच रेड चिली सॉस, वो भी डाल दीजिए। आप चाहें तो एक छोटा चाय का चम्मच टमाटर सॉस भी डाल सकते हैं। हाँ, आधा छोटा चाय का चम्मच भुना पिसा ज़ीरा पाउडर, आधा छोटा चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर, वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच गरम मसाला का पाउडर और आप आधा कप पानी डाल दीजिए और पहले तो मिक्स करके इसका चूल्हा चालू कर दीजिए और उबाल आ जाने दीजिए फास्ट आंच पर। जब उबाल आ जाता है तो स्लो आंच करके ढक कर इसे तकरीबन पकने दीजिए, तब तक पकाएं जब तक चिकन नहीं हो जाती। कुछ मिनटों में चिकन हो जाएगी तो चेक कर लीजिए। अच्छा, यहाँ आप देख सकते हैं पानी है इसके अंदर थोड़ा बहुत, तो मैं फास्ट आंच करके थोड़ा सुखा देती हूँ। लेकिन हमेशा मैं क्या करती हूँ, थोड़ा थोड़ा है ना इसका मसाला रहने देती हूँ हमेशा। तो मैं क्या कर रही हूँ, इस बार थोड़ा मसाला ज़्यादा रख रही हूँ, चार पाँच टेबल स्पून जितना मसाला रख रही हूँ और चूल्हा मैं कर देती हूँ बंद। इसे साइड पर रख दीजिए ठंडा होने के लिए। ठंडा हो जाए तो प्लेट में निकाल लीजिए जो सॉस है जो मिला है हमें उसके साथ, और इसे श्रेड कर लीजिए। मैंने हाथों की मदद से श्रेड किया है। अब इसमें मैं एक मीडियम साइज़ की प्याज छुंदा बारीक काट कर डाल देती हूँ। और ये शिमला मिर्च मैंने तीन चार टेबल स्पून लिया है, लेकिन आप दो टेबल स्पून ही बारीक कटे हुए ले सकते हैं। और मैंने गाजर भी ज़्यादा ही लिया है, आप दो टेबल स्पून डाल सकते हैं। बारीक कटा हुआ kothmir यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए। एक छोटा चाय का चम्मच कुटी हुई हरी मिर्च, चार बॉईल करे हुए आलू डाल दीजिए। ये जो मसाला है ना इसके अंदर मैं इस तरीके से हमेशा डालकर आलूओं के साथ मैंने ले लिया कि कुछ भी वेस्ट ना हो ना। अब यहाँ पर डाल दीजिए थोड़ा सा नमक डाल दीजिए स्वाद अनुसार मसाले के भाग का, एक छोटे चाय का चम्मच चाट मसाला, आधा छोटे चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर। यहाँ पर मैं वन फोर्थ छोटे चाय का चम्मच काला नमक भी डाल रही हूँ और आधा छोटे चाय का चम्मच चिली फ्लेक्स डालकर सारी चीज़ों को मिक्स कर लीजिए। चाट मसाले में नमक होता है तो ज़रा ध्यान से नमक डालिएगा, चखने के बाद ही डालिएगा। अच्छा, मैंने टमाटर सॉस नहीं डाला है, लेकिन एक या डेढ़ छोटा चाय का चम्मच ज़रूर डालिएगा टमाटर केचप, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। चलिए हाथों को ग्रीस कर लीजिए तेल की मदद से, एक छोटा सा पोर्शन लीजिए।
मिक्सचर का और इस तरीके से एक चपटी वो बना लीजिए पैटी टाइप और उसके बीच में चीज़ रख लीजिए। मैं मोज़रेला चीज़ ले रही हूँ, आप चेडार भी ले सकते हैं, मिक्स भी ले सकते हैं, पिज़्ज़ा चीज़ भी ले सकते हैं। इस तरीके से उसे बंद करते जाएं हाथों की उंगलियों की मदद से और ये बन गया हमारा एक chicken cheese cutlet. अब मैं इसे साइड पर रख देती हूँ। इसी तरीके से मैं सारे बना लेती हूँ। अच्छा, ज़्यादा बड़े बनाएंगे आप तो कम बनेंगे। अब मैंने मीडियम साइज़ के बनाए हैं तो ये इतने बने हैं। तकरीबन पाव किलो के अंदर चौदह बन गए हैं और कटलेट्स इतनी कोई साइज़ छोटी भी नहीं है, आप देख सकते हैं। तो चलिए अब यहाँ पर आप चाहे तो ब्रेड क्रम ले सकते हैं, मैंने सेवई ली है, उसे तोड़ लीजिए हाथों की मदद से। ये अंडा फेंटा हुआ है, इसके अंदर ये हमारा डालते जाएं कटलेट को, अच्छे से डिप कीजिए और ये सेवई के अंदर बहुत अच्छे से कोट कीजिए चारों ओर से और इसे साइड पर रखते जाएं। वैसे ये अंडे के अंदर है ना, मैंने दो टेबलस्पून दूध और थोड़ा सा नमक और काली मिर्च से सीजन किया है और फेंट कर साइड पर रखा था। हाँ, ये देखिए बन गया है हमारा एक कटलेट। इसे साइड पर रख दीजिए। इसी तरीके से सारे कटलेट बना लीजिए। डेफिनेटली आप इसे फ्रीज़ करके स्टोर करके रख के खा सकते हैं। आप इसे थोड़ा सेपरेटली अलग-अलग थोड़ा रखिए, एक दूसरे से चिटके ना ऐसा रखिएगा और उसे फ्रीज़र के अंदर रख दीजिए एक घंटे के लिए। जब अच्छा फ्रीज़र के अंदर कड़क हो जाए तो एयरटाइट कंटेनर के अंदर या फिर जिपलॉक बैग के अंदर डालकर फ्रीज़र के अंदर रख दें। जब मन करे निकालें, थॉ करें और खाएं। मैंने फ्रिज के अंदर रख दिया था एक घंटे के लिए। एक घंटे के बाद आप फ्राई पैन के अंदर तेल डाल दें। तेल अच्छा गर्म हो जाए तो मीडियम आंच कर दें और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर हमारे जो कटलेट्स हैं बहुत ज़्यादा मत डालिएगा, जितना समा पाए उतने डालिएगा और एक दूसरे से टच ना हो ऐसा डालिएगा। चूल्हा मीडियम पर रखें और इसे उलट पलट करते जाएं और तकरीबन समझिए ना लाइट गोल्डन ब्राउन दोनों ओर से हो जाए तो हमारे ये chicken cheese cutlets को निकाल लीजिए। वैसे ये पके हुए तो हैं ही, बस ये जस्ट है कि बाहर ऊपर की कोटिंग और अच्छी क्रिस्पी होंगी तो और मज़ा आएगा खाने के अंदर। तो चलिए मैं निकाल लेती हूँ, ये बन चुके हैं। इसी तरीके से सारे बैचेस के अंदर फ्राई कर लीजिए। वैसे मैंने कुछ रमज़ान की रेसिपीज़ मेरे चैनल पर अपलोड की है, पूरा प्लेलिस्ट लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है आप लोगों के लिए, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। आप चाहें तो इसे हरी चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं, वैसे ज़रूरत तो नहीं होती है, लेकिन अगर उसकी भी लिंक चाहिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा, वहाँ मैं डाल देती हूँ। तो ये बन गए हमारे गर्मा गर्म chicken cheese cutlet कहिए, कबाब कहिए, बहुत ही मज़ेदार है। वैसे चटनी वगैरह की ज़रूरत नहीं, मैं आपको एक तोड़ के दिखा देती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आप देखिए माशाल्लाह क्या चीज़ी और कैसा लग रहा है, मज़ेदार लग रहा है, ऐसा लग रहा है अभी <laughs> पिक्चर में से निकाल के खा जाए। <laughs> तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए ये वाले वीडियो को, उससे ज़्यादा अच्छी लगी हो तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। और अगर आप बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए इसी तरीके से अच्छी रेसिपीज़ के लिए। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।